मेश राशी पुरानी चली आ रही कोई परेशानी निपट सकती है, अच्छा काम करेंगे, बड़े लोग और अधिकारियों की नजरों में आपकी अच्छी इमेज भी बन सकती है, कोट का चहरी के मामलों में आपका पक्ष मजबूत होगा, दुश्मनों से सावधान रहे, रूखा व्यव हो जाएगी, घर और ऑफिस से सहीयोग मिलेगा, पार्टनर आपको ऐसी सलहा दे सकता है, जो आपके लिए बहुत जरूरी भी है, और उससे आपको बड़ा फाइदा हो सकता है, आपका पूरा ध्यान अपने महतपूर कामों पर रहेगा, शुबरंग नारंगी, शुबंग स करक राशी, आपकी योजनाओं में बड़ा बदलाव भी होगा, किसी सम्बंध में समझोता भी करेंगे, करियर में महतकांक्शाएं और बढ़ सकती हैं, इस बात का ध्यान रखें कि कुछ महतपूर लोगों का ध्यान आपके काम पर है, शुबरंग लाल, शुबंग चार सिंग राशी, दिन अच्छा रहेगा, मन को सकारात्मक, शान्त और संतुलित रखने की कोशिश करें, आप पर किसी और की नकारात्मक सोच का असर नहीं पड़ेगा, शान्त रहने की कोशिश करें, शुबरंग आस्मानी, शुबंग चार कर्ण्या राशी, दिमाग तेज चरेगा, दूसरों के कामों के साथ आप अपना मतलब साथ सकते हैं, आफिस में एक काम खत्म होगा तो दूसरा सामने आ जाएगा, अच्छे समय का इंतजार आपके विरोधियों को हराने की शक्ती देगा, नई योजनाय बनाएंगे, खु शुबरंग लाल, शुबंग नौ ब्रिश्चिक राशी, धन लाब हो सकता है, मेहनत से पैसे कमाने का दिन है, आप ज्यादा ही उत्साही और स्फूर्ती वान रहेंगे, दूसरों की भावनाओं के प्रती समिदन शील रहेंगे तो अच्छा रहेगा, नजदी की रिष्टों का तनाव खत्म करने की कोशिश क करेंगे, सुखद और लाबधाय क्यात्रा होने के भी योग हैं, शुबरंग पीला, शुबरंग एक, धनुराशी, परिवार और पैसों से जुड़े मामलों पर आज आपको विशेश ध्यान देना पड़ेगा, आपके मन में कोई भी संदे हो तो वो साफ हो जाएगा, खु परिवार पर ध्यान देंगे, संतान के साथ समय बिताने से प्रसनता मिलेगी, धनलाब होगा, प्रमोशन या बड़े फायदे में आपका मन उलच सकता है शुबरंग नीला, शुबंग तीन कुमराशी, बेरोजगार लोगों के लिए रोजगार के रास्ते खुलेंगे, नए लोगों से जुडेंगे, किस्मत का साथ भी मिलेगा, कारे कुशल्टा बढ़ेगी, अपने संबंदों से आप सब काम निकाल लेंगे, जिस प्रोजेक्ट पर आप काफी मेहनत करेंगे, उ जो काम सामने हों वो निपटा दे, पैसो की सिथी पर विचार करना होगा, शुबरंग सफेद, शुबअंग नौ मीन राशी, दामपत्ते जीवन में सुख मिलेगा, परिवार के साथ किसी खास मामले में सलहा हो सकती है, कारोबार और नौकरी में मेहनत ज्यादा होगी और आप फायदे में रहेंगे, जिन लोगों से मिलेंगे, उनसे आप काफे कुछ सीखने को भी मिलेगा, शुबरंग क झाल